असलाव अलेकुम आज हम अल्विदा कहने आए हैं जनेल कमर जवेद बाजवा को उनको बाइबाए वो हमारी जान है हमारी आन है वो फौच के वो सिपासलार है जो छे साल तक फौच की सिपासलार ही करते रहे हमारी मुल्क की फौच के इसे पसलार रहे उनकी काते में बहुत सारी अचीफ्मेंट्स है जो सबसे बड़ी अचीफ्मेंट्स है वो यह है कि फरवरी 2019 में जब भारत ने एक हवाई घमला किया था तो उसमें मेक 21 के साथ दो जहाज हमने उनके गिराय थे और उनकी कमर को तोर दिया था सारी दुनिया में उनकी बढ़नामी होई थी और पाकिस्तानी फौच की और उसकी कमान की तारी ही थी इसके रावा आपरेशन रदुल फसाद में पाकिस्तान ने बहुत बड़ी-बड़ी काम्याभी आंसल की और देशित गर्दों का की कमर तोर दी जवान भी शहीद हुए लेकिन देशित गर्दी का मकमल तरीके से खात्मा कर दिया गया ये जवानों का होसला बढ़ाने के लिए सरदों पर भी जाते रहे और उन जगों पर भी जाते रहे जहां पर आपरेशन होते थे इन्होंने अपना हर लम्हा फौज की कमान के लिए वक्त किया और साथ साथ मुल्क की खिबन भी करते रहे अमरीका के साथ स्ट्राटेजिक तालुकात की में बहुत बेतरी आई चाइना के सी पैक का मामला जो थे वो बड़े खुशसलूवी से चलते रहे और दोनों मुलकों में बैलनस तालुकात में बैलनस भी रखा गया इंडिया को बाज़े प्रगाम दिया गया कि हम अमन चाहते हैं लेकिन अगल जरा सी भी जारियत की गई तो उसका जवाब इन्ट का जवाब पत्थर से दिया जाएगा बाराल यह हमारे एक अजीम जर्नल थे और यकिना इनकी कमी पूरी करने के लिए दूसरे जर्नल तो मजूद हैं मगर इनकी याद हमारे दिलों में रहेगी इन्शाला यह सी के साथ मैं अपनी बात खत्म करता हूँ आप भी बाई बाई कीजिए अपनी जान को मेरा चैनल सब्सक्राइब कीजिएगा और मुझे दूआ में याद रखेगा अल्ला हापीज